तो हमने इस पे क्या है, हमने चिपका दिया है। इससे क्या होगा कि हमको याद रहेगा, क्योंकि हमारे जो सर्किट हैं सब पे हम लिखेंगे। और इसमें ध्यान देने वाली बात एक और है कि इसके सिरे पे टेप ज़रूर लगा दें। तो हमारी एक वायर नप गई और दूसरी वायर में भी हमने एम सी फोर कनेक्टर पहले ही लगा दिया था, जो कि हमारी माइनस की वायर थी, और उस माइनस की वायर में भी हम लगा देंगे जो पैनल में है। तो ये देख सकते हो दोस्तों, वायर को पहले हम लेके आएंगे जैसे कि हमारा रास्ता बन के आया है, तो उसी तरीके से हम इसको लगाएंगे। तो अरविंद ने मेरे को हाथ में वायर दे दी है और देने के बाद देख सकते हो मैंने लगा दिया। और लगाने के बाद हम क्या करेंगे, फिर जो हमारी रेड कलर की वायर हमने जो नापी थी पहले, उसी के हिसाब से हम उस ब्लैक वायर को भी नाप लेंगे। तो देख सकते हो मैं रेड के साथ ब्लैक वायर को भी नाप रहा हूँ और जो ब्लैक वाली जो वायर है वो बंडल के साथ लगी हुई है। तो हम इसी तरीके से वायरों को नापते हैं। एक बार हमारी वायर नप जाए तो फिर हमको प्रॉब्लम नहीं होती है। और हाउस वायरिंग जब भी करते हैं ना दोस्तों, तो एक सर्किट ही नापते हैं और सारे सर्किट सेम रहते हैं। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ भी यूज़ किया जाता है। तो हमारी देखिए दोनों सर्किट तैयार हो गए, सॉरी एक सर्किट तैयार हो गया, दोनों वायरें प्लस और माइनस की, तो दोनों को हम आपस में जोड़ देंगे टेप लगा के कि इसका प्लस दूसरे में ना जाए या इसका माइनस दूसरे सर्किट में ना जाए। और अब मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ आठ पैनल का जो हमने सीरीज किया है उसका वोल्टेज। तो टाइम पहले देखिए टाइम क्या हो रहा है। इस समय टाइम हो रहा है बारह चवालीस, बारह चवालीस हो रहा है दोपहर का टाइम। तो इस समय कितना वोल्टेज आ रहा है, क्योंकि हमने आठ पैनल का सीरीज किया है। तो ये देख सकते हो यहाँ पे हम यहाँ पे अभी लगा के चेक कर रहे हैं। तो हमने अभी प्लस की वायर में मैं लगा रहा हूँ, माइनस में अरविंद लगा रहा है। तो यहाँ पे जो वोल्टेज आ रहा है समथिंग तीन सौ चौहत्तर के आसपास आ रहा है, तीन सौ चौहत्तर तिहत्तर घट बढ़ रहा है धूप के हिसाब से। तो इस तरीके से आ रहा है। तो जो सीरीज है हमारी आ, सही बनी है, सभी पैनल का जो वोल्टेज है वो आ रहा है। और ये देख सकते हो हमारी जो वायर है कुछ इस तरीके से रखी हुई है। आप देख सकते हो हमने जो एक सीरीज बनाई है उसकी प्रॉपर करंट इसमें आ रहा है। तो हमारी एक सीरीज बन गई है और इसी तरीके से हम और भी सीरीज बनाएंगे आठ आठ पैनल की। तो आठ पंजे चालीस, पाँच स्ट्रिंग बनेंगी, मगर उससे पहले क्या है आप देखना। ये देखिए अब ऊपर की वाली जो ऊपर हमारी जो पैनल है उनको भी हम सीरीज बना रहे हैं और उसमें वायर लगा रहा है अरविंद, वायर को कनेक्ट कर रहा है और यहाँ से कुछ इस तरीके से नप के चली जाएगी।
ये देखिए यहाँ पे लॉक टाई भी लगाते चले जाएंगे कि नापने में वायर को प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि वायर जो है वो बंडल के हिसाब से है। क्योंकि एक वायर नप गया तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है वायर को नापने में। तो यहाँ पे देखिए रेड वाली वायर को हमने नाप रहे हैं दूसरे सर्किट के साथ। तो जो हमारा दूसरा सर्किट है वो भी तैयार हो गया है, दो स्ट्रिंग तैयार हो गई हमारी। और उस वायर को भी मैं नाप रहा हूँ क्योंकि वायर जो अभी बंडल में है, एक सर, एक वायर बंडल में है, तो उसी वायर को मैं फिर नाप रहा हूँ। तो देखिए फिर मैं अब कट कर दूंगा बंडल में से, तो हमारी ऐसे ही वायर नपती चली जाती है। और ये हमारी ब्लैक वायर भी नप गई है। तो हमारा जो यहाँ के जो दो सर्किट हैं वो दोनों के दोनों सर्किट नप गए हैं। और नपने के बाद उसकी जो वायर है उसको मैं देख सकते हो मेरे हाथ में कितनी वायरें हैं। मैं इसको हाथ में ये देखिए ये मैं काट देता हूँ, ये बंडल हमारा फिर खाली हो गया। और कटर नहीं है दोस्तों मेरे पास इस समय, तो ये देखिए मुझे कटर मिल गया, मैं वायर को कट कर देता हूँ। तो हमारा जो है दोनों स्ट्रिंग तैयार हो गई हैं। नीचे जो हमारा स्टैंड लगा है 18 पैनल का, तो 16 पैनल हमने सीरीज़ बना लिए आठ आठ के, और दो पैनल बचे हैं तो उनको हम किसी और के साथ जोड़ेंगे। तो इसका भी हम वोल्टेज चेक करते हैं कि कितना वोल्टेज आ रहा है। वोल्टेज चेक करना ज़रूरी इसलिए क्योंकि कोई भी हमारी सीरीज जब हम करते हैं तो हमारा कोई एम सी फोर कनेक्टर सही से नहीं लगता है, तो करंट प्रॉपर नहीं आता है। तो यहाँ पे देखिए प्रॉपर तीन सौ बासठ वोल्टेज के आसपास आ रहा है, घट रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है इस समय। और ये हमारी जो इनपुट और आउटपुट की जो हमने वायरें डाली थी उसको भी सेट किया जा रहा है यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हो, ये यहाँ पे रख दिया है कुछ ऐसे, और सभी को लाइन से सेट कर देंगे। और ये देखिए हमारी जो कुछ वायरें जो सोलर पैनल की जो हमने सीरीज की हैं वो सब यहीं पे रखी हैं। इन वायरों में हम डाल लेंगे पाइप। तो पाइप किस तरीके से डालेंगे आप देखना। और ये पूरी नाली बन गई है। और इधर जो आ, टीम का जो मेंबर है, और ये जो है अर्थिंग की वायर हमारी कुछ इस तरीके से जाएगी, तो उसके लिए नाली बनाई जा रही है। उसका जो नाम है वो, तो आप देख सकते हो जो हमारी जो वायर है वो यहाँ पे कुछ रखी है इनपुट और आउटपुट की। और हमारे जो सूबेदार है वो इस समय नाली को खोद रहे हैं, और जो कि हमने लोकल से हायर किया था इनको। और अभी जो है हमारी जो वायर है कुछ इस तरीके से रखी हुई है।
और इसके अंदर जो हमारी सोलर पैनल की जो वायरिंग है उसमें हम लगाएंगे पाइपिंग, क्योंकि ये डीसी वायर है तो हम पाइप लगाएंगे, उसको हम सेपरेट अलग ही रखेंगे, इन वायरों से पाइप लगा के रखेंगे। और आप देख सकते हो इनपुट और आउटपुट की वायर कुछ इस तरीके से गई है नीचे। और ये हमारे जो सोलर पैनल के जो दो स्ट्रिंग बनाए हैं हमने, आठ आठ पैनल के, सोलह पैनल के, उनको हम वायर पाइप के अंदर लेके जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो जितेश काफ़ी मेहनत करते हुए। तो हमारे यहाँ से जो है सीरीज बन चुकी है और बनने के बाद कुछ इस तरीके से पाइपिंग करके ले गए। तो यहाँ नीचे सिर्फ दो ही पैनल बचे हुए हैं, उन दो पैनल को भी हम ऊपर वाले पैनल के साथ जोड़ेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमने पाइपिंग किया है प्रॉपर तरीके से, ये देख सकते हो आप। और ये नीचे देखिए, नीचे यहाँ पे पाइपिंग के थ्रू पूरी वायर गई है। और अभी जो है हमारी अर्थिंग के लिए भी नाली बना दी गई है, उसकी वायरिंग भी हम करेंगे, अभी आप वो भी आगे देखोगे। और ये देखिए अर्थिंग के लिए वायर का पूरा बंडल है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारी जो अर्थिंग होगी टोटल पाँच अर्थिंग होगी। और हमारा प्लान ये है कि सभी जगह पे जैसे इन्वर्टर है, इन्वर्टर की सेपरेट अर्थिंग डालेंगे, बैटरी है उसकी एकदम अर्थिंग डालेंगे, A C D B, D C D B सबकी जो है सेपरेट सेपरेट अर्थिंग हम यहाँ पे डालेंगे। और एल ए की भी एक सेपरेट रहेगा। तो पांच अर्थिंग है, मगर यहाँ पे वायर भी सेप सिंगल सिंगल डालेंगे, सेपरेट सेपरेट। तो देखिए हम क्या करेंगे, इन वायरों को पाइप के अंदर डालेंगे और नीचे जो है एपीसी का जो किया हुआ है इसको खोल रहे हैं अरविंद, क्योंकि यहाँ पे हमारी जो अर्थिंग की वायर है वो निकलेगी। तो ये देख सकते हो यहाँ पे मैं फिर आ गया हूँ नीचे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से अर्थिंग की वायर को निकालेंगे, ऊपर से नीचे डालेंगे। तो अभी तक जो हमारा काम हुआ है, हमारे दो स्टिंग बन गए हैं आठ आठ पैनल के, हमारी इनपुट आउटपुट की वायर भी पड़ गई है। और अब बारी है अर्थिंग की वायरिंग की। तो हम अर्थिंग की वायरिंग यहाँ से कुछ निकलेगी, तो उसके लिए हम इसको खोलना पड़ेगा। तो ये देख सकते हो मेरे हाथ में वायर है, ये सारी अर्थिंग की वायर है और जिनको हम पाइप के अंदर डाल रहे हैं। यहाँ पे मैंने पहले ही एक वायर को नाप लिया था, इसीलिए उसी के बराबर सेम वायर के पीस कर लिए हैं और वैसे ही मैं वायर को डाल रहा हूँ। ये देख सकते हो यहाँ पे। तो ये सारी वायर को हम डाल देंगे, सब सेपरेट सेपरेट वायर हैं। और टोटल जो अर्थिंग है नीचे हम पांच अर्थिंग करते हैं, एल की सेपरेट रहेगी और पाइपिंग के थ्रू ही हमारी वायर जा रही है कि वायर ख़राब ना हो।
तो ये अभी मैं आवाज़ दे रहा हूँ कि हाँ भाई नीचे वायर आई है नहीं आई है। तो दोस्तों हमने उतना काम किया और रात में जो हुई है बारिश, मगर हमने क्या किया था, सिस्टम को ढक दिया था। और ढकने के बाद देख सकते हो हमारी जो वायरिंग है कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ गई है। A C D B, D C D B की वायर है और एल ए की सेपरेट एक पाइप में आई है, वो एल ए की है। बाकी A C D B, D C D B और बैटरी की, इन सब की सेपरेट मैंने वायर को रखा है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे पाइपिंग के थ्रू गया हुआ है। देखिए हमने कुछ शाम को काम किया था और अब बारी है हमारे ऊपर पैनल की वायरिंग करने की। तो ये देखिए तीन पैनल जो साइड में लगे हुए थे तो उनकी हम करेंगे वायरिंग। तो ये जो तीन पैनल हैं इन तीनों को हम सीरीज कर देंगे और तीनों पैनल पैनल है और इसका जो बीओसी है उनचास पॉइंट कुछ वोल्टेज है। तो अब हम एक बार चेक भी करके देख लेते हैं, नौ छब्बीस हो रहा है इस समय दोस्तों, तो कितना एक पैनल का वोल्टेज आ रहा है। तो यहाँ पे हम पहले सिंगल पैनल का वोल्टेज चेक करते हैं, क्या वोल्टेज है इसका। ये आप देख सकते हो सैंतालीस पॉइंट कुछ आ रहा था, क्योंकि घट बढ़ रहा है, मौसम भी थोड़ा सा ठीक नहीं है। ये देखिए यहाँ पे बादल हो रखे हैं, सूरज को ढक रखा है बादलों ने, तो सनलाइट थोड़ी सी कम बढ़ रही थी, तो छियालीस सैंतालीस इस तरीके से वोल्टेज आ रही। तो वोल्टेज ठीक है, पैनल जनरेट काफ़ी अच्छा कर रहा है। तो अब हम तीन पैनल को जो है फिर से सीरीज करेंगे, ये तीन पैनल जोड़ देंगे हम। जो हमारे ऊपर जो बीस पैनल का स्टैंड लगा है, ये देखिए इनके साथ हम जोड़ देंगे। तो तीन पैनल ये हो गए और पांच पैनल यहाँ पे, पांच पैनल हम इसमें जोड़ देंगे, टोटल आठ पैनल हमारे हो जाएंगे। तो देखिए मैं सीरीज कर रहा हूँ यहाँ पे, दो पैनल को आपस में मैंने जोड़ दिया है, इन दोनों को मैं जोड़ दूंगा यहाँ पे। तो जो हमारी जो वायर का जो सिरा बचा है उसको हम लेके जाएंगे आगे की तरफ, यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हो यहाँ पे। और वायर की लेंथ काफ़ी बढ़िया दे रखी है, नहीं तो दोस्तों अब क्या होने लगा है पैनल में कॉस्ट कटिंग के लिए वायर बचाने लगे, क्योंकि सीरीज में वायर एक्स्ट्रा लटकती है, मगर ऐसा नहीं है। अब बहुत सारी कंपनी जो है वायर में कॉस्ट कटिंग करना शुरू कर दिया है। तो आप ये देख सकते हो यहाँ पे ब्लैक कलर की जो वायर है ये हमने लगा दिया है और ये रेड कलर की वायर, तो इसको हम जोड़ देंगे आगे, जो आगे नहीं सॉरी पीछे की तरफ जो पैनल लगे उसके साथ। और ये देखिए अर्थिंग की वायर भी हमने डाल दी है स्टैंड की बॉडी अर्थिंग के लिए। और ये देखिए यहाँ पे जो हमारे 20 पैनल का स्टैंड है जिसमें हमने 19 पैनल लगाए, उसके साथ हम इसको जोड़ेंगे। जो आगे हमारे इससे आगे जो तीन पैनल लगे वो इसके साथ हम सीरीज कर देंगे आठ पैनल की। तो यहाँ पे जो है हमारी है तीसरी स्ट्रिंग तैयार होगी। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, जो पैनल के साथ जो लॉक टाई लगी है उसको हम निकाल रहे हैं, ये देख सकते हो यहाँ पे।
तो हमने यहाँ पे पाँच पैनल को फिर से लॉक टाई निकाल दिया है और फिर ये तीन पैनल ये हो गए। और ये देखिए वायर में पाइप पाइप के अंदर वायर आ रही है और जैसी वायर यहाँ पे आ जाएगी तो हम ये देखिए सीरीज़ करना शुरू कर दिया हमने यहाँ पे। तो तीन पैनल ये हो गए, चार, पाँच, इस तरीके से हम आठ पैनल की सीरीज़ कर देंगे। देखिए गिन सकते हो आप, आठ पैनल हमारे हो गए टोटल आठ पैनल हमारे यहाँ पे सीरीज़ कर दिए हमने यहाँ पे। और करने के बाद दोस्तों अब हम क्या करते हैं अरविंद को पहनाते हैं सेफ्टी बेल्ट, क्योंकि पीछे की तरफ़ जो है उनको भी सीरीज़ करना है, उनकी स्ट्रिंग तैयार करनी है। तो उसके लिए हम सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हो कितनी हाइट पे काम किया जा रहा है, तो सेफ्टी बेल्ट के साथ ही काम किया जाएगा। तो पीछे की तरफ़ जो हमारे तीन हमारी स्ट्रिंग तैयार हो गई है, तीन सर्किट तैयार हो गए। अब हमारा जो चौथा सर्किट है उसको तैयार कर रहे हैं। ये देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से पैनल क्योंकि पीछे की तरफ़ है तो सेफ्टी का ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए एक जना जो है स्टूल को पकड़ा हुआ है और कैमरामैन अपना काम करते हुए यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों आ, कुछ इस तरीके से साइडों पे काम किया जाता है। और हमारी जो तीसरी स्ट्रिंग तैयार हो गई है और ये चौथी स्ट्रिंग भी हम तैयार कर रहे हैं। तो उसके लिए देख सकते हो यहाँ पे वायरों को जो लुप हो रखी थी पैनल के साथ उसमें हमने लॉक टाई को कट कर ली। तो दोस्तों अभी जो हमारा जो चौथा जो स्ट्रिंग तैयार हो रही है, यानी चौथा जो हम सर्किट तैयार कर रहे हैं तो उसको कर रहे हैं सीरीज़। ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से सीरीज़ कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो में आपको सारा कुछ देखने को मिलेगा। वीडियो थोड़ी सी बड़ी है मगर सीखने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। और देखिए फिर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ये देखिए हमारी जो वायर है वो यहाँ तक आ गई है। हमने अर्थिंग की वायर भी स्टैंड टू स्टैंड जोड़ दिया है, यानी कि ये स्टैंड से हमारे आगे वाले छोटे वाले स्टैंड के साथ जुड़ गई है अर्थिंग की वायर। ये देखिए कुछ इस तरीके से गया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये अर्थिंग की वायर आ गई है। और हमारे जो है अब चार स्ट्रिंग तैयार होगी। पांचवी स्ट्रिंग के लिए हमारे पास पैनल बचे हुए हैं छः छः पैनल हमारे ऊपर बचे हुए हैं और दो पैनल हैं नीचे। तो हम क्या करेंगे, ये छः पैनल नीचे लेके जाएँगे और दो पैनल वहाँ से लाएँगे, उनको भी जोड़ देंगे हम इसी के साथ। तो हमारे टोटल पाँच सर्किट हो जाएँगे। तो अभी आप देख सकते हो दोस्तों फिर से बारिश शुरू हो गई है, फिर हमारा काम रुक गया है, क्योंकि हम वायरिंग कर रहे थे दोस्तों, फिर से काम रुक गया हमारा। तो बारिश ने बहुत दुखी किया। अभी आप देखना क्या हुआ हम लोगों के साथ, क्योंकि वीडियो आने में दोस्तों लेट हुआ है, उसके पीछे बहुत सी रीज़न है, आपको पता चल जाएगा। तो बारिश रुक गई है दोस्तों, रुकने के बाद फिर से हमने काम को शुरू किया है और हवाएं काफ़ी अच्छी चल रही थी।
तो ये देखिए ऊपर की तरफ ये अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमारे जो है दो पैनल नीचे दो क्या छः पैनल नीचे चले जाएंगे और हमारी जो है तीन स्ट्रिंग यहाँ से जा रही है। तो अभी जो है हमारा ये छः पैनल, यानी कि हमने जो छः पैनल का जो सीरीज किया है, क्योंकि छः पैनल हमारे नीचे जाएंगे, दो जुड़ेंगे, तो उनका जो वोल्टेज है मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि छः पैनल को हमने सीरीज किया है। तो देखिए छः पैनल का सीरीज करने के बाद जो उसका वोल्टेज आ रहा है वो कितना आ रहा है। अरविंद वायर सही से लगा नहीं पा रहा है, ये देख सकते हो यहाँ पे दो सौ बहत्तर के आसपास आ रहा है, दो सौ बहत्तर वोल्ट आ रहा है इस समय। तो ये हमारी छः पैनल की जो हमने सीरीज की है उसका है, क्योंकि अभी हमारा छः पैनल है, ये दो पैनल जुड़ जाएगा तो साढ़े तीन सौ से ऊपर आना शुरू हो जाएगा। तो हमारी जो स्ट्रिंग है वो तैयार हो गई है यहाँ पे, सिर्फ अभी दो पैनल जुड़ना बाकी है। एक बार फिर से आप देख सकते हो दो सौ इकहत्तर बहत्तर आ रहा है। तो ठीक है दोस्तों, पैनल का करंट बढ़िया आ रहा है और पाइप के अंदर फिर डाल के नीचे ले जाएंगे इन्वर्टर तक इन वायरों को। ये देखिए आप, और देखिए बेस भी तैयार हो गया है स्टैंड का। तो ये पाइपों को नीचे उतार देंगे सीधे कुछ इस तरीके से, और इन्वर्टर को हमने ढक के रखा है कि पानी वानी ना जाए इसके अंदर। और ये देख सकते हो यहाँ पे हमारी अर्थिंग की वायर होगी। और ये देखिए दो जो वायरें हैं दोस्तों, रात में हमने काम किया, दो वायरें और स्टैंड की वायरें दोनों देखिए ब्लैक है, क्योंकि हमारे पास वायर ख़त्म हो गई थी रेड वाली, तो ब्लैक वाली वायर थी। तो हमारे जो दो पैनल के जो कनेक्शन आने थे वो हम लेके नहीं आए, तो ये इस तरफ है साइड में। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को आगे की तरफ ले लेंगे। ये दो पैनल जो हैं इनको सीरीज बना के हम ले आएंगे आगे की तरफ, क्योंकि छः पैनल हमारे ऊपर से हैं, आठ पैनल हो जाएंगे, छः दो आठ। तो हम क्या करते हैं, सीरीज करते हैं। तो पहले पुरानी वाली सीरीज को खोलेंगे, उसके साथ ये दो पैनल कनेक्ट कर देंगे, और इस सीरीज के अंदर जो पहली सीरीज जो बनाई थी हमने, पहली और दूसरी सीरीज की, तो उसकी जो उस वायर को निकाल देंगे। तो जैसे यहाँ पे निकाला जा रहा है, और ये देखिए दोस्तों फिर रात में बारिश हुई, फिर हमारा काम रुक गया। बारिश ने दोस्तों बहुत परेशान किया इस साइड में। तो देख सकते हो स्लो मोशन में किस तरीके से बारिश हो रही थी। तो फिर हमने काम को बंद कर दिया था, थोड़ा बहुत ही किया था। और ये देख सकते हो यहाँ पे हमारा सिस्टम है कुछ इस तरीके से लगा हुआ है, और ऊपर से भी दोस्तों पानी टपक रहा था, क्योंकि उनकी जो छत थी वो भी टपकना शुरू कर दिया था, उसकी वजह से पन्नी लगानी पड़ी हो। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो हमने सर्किट बनाए थे, दो पैनल की जो सीरीज बना के ले जा रहे हैं, ब्लैक वायर है और अर्थिंग की वायर है, उसको ही पाइपिंग डालने हैं। और देखिए नाली में पूरा पानी भरा हुआ है। और ये देखिए दो जो पैनल जो बन के आया है सीरीज, उसका मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे, तो इसका जो वोल्टेज आएगा वो कितना आएगा, नब्बे से ऊपर का वोल्टेज आना चाहिए। नाइन्टी टू आ रहा है, ठीक है, वोल्टेज बढ़िया है। तो दो पैनल का सीरीज़ ये आ गया, हमारे टोटल पाँच सर्किट बनेंगे। मगर अभी जो है हमारी वायरिंग हो गई है, पैनल की वायरिंग प्रॉपर हो गई है। और पैनल की वायरिंग होने के बाद हमारी जो वायरिंग है, इन्वर्टर की वायरिंग करेंगे, बैटरी की वायरिंग करेंगे, तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना है। तो अब देखिए पैनल की जो वायर है उसको फिनिशिंग दिया जा रहा है कुछ इस तरीके से। वायर जो एक्स्ट्रा वायर होती है उसका हम क्या करते हैं, तो उसको कुछ इस तरीके से लुप करते हैं, ये यहाँ पे ऐसे करके, और लुप करने के बाद लॉक टाई लगा देते हैं। और यहाँ पे ध्यान देना है कि जो हमारा कनेक्टर है वो बाहर की तरफ ना रहे, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि आप पानी से हमारा बचा रहे कनेक्टर, नहीं तो फुल्ली वाटर प्रूफ होता है मगर आ, होने से कुछ नहीं होता। तो ये देखिए उस क्या कर रहे हैं, वायरों को फिनिशिंग देते हुए। और ऊपर देख सकते हो आपको पन्नियाँ दिख रही होंगी, पैनल के फ्रेम के साथ लगी थी। तो दोस्तों इन्होंने ही बड़ा दुखी किया। पैनल लगाने के बाद फिर मेरे को टीम लगानी पड़ी आ, ये पन्नियों को छुड़ाने के लिए। तो आप देखिए ये हमारी प्रॉपर पाइपिंग के थ्रू वायर पहुंच गई है इन्वर्टर तक, और हमारी पैनल की जो है वायरिंग हो गई है, सभी पैनल की वायरिंग हो गई है। ये देखिए वायरिंग होने के बाद कुछ इस तरीके से हमारी जो साइड है वो दिख रही है, आप देख सकते हो दोस्तों। तो हमारी जो साइड है कुछ ऐसी दिख रही है। तो क्योंकि डीसी वायर है हम इसमें पाइप वाइप नहीं डाल सकते क्योंकि काफ़ी अच्छी वायर होती है। और अर्थिंग की वायर भी हमने जोड़ दी है। तो हमारे जितने भी पैनल हैं यहाँ पे 40 पैनल, 40 के 40 पैनल की जो हमने वायरिंग थी वो प्रॉपर तरीके से कर ली। हमारे पाँच स्ट्रिंग बन गए हैं, वैसे अभी छः बने हैं मगर उसको हम पाँच में कन्वर्ट कर लें क्योंकि दो पैनल का भी है और छः पैनल का भी, तो उन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। और अर्थिंग की वायर हमने जो नीचे डाली थी तो उसको भी हम यहाँ पे नीचे उतार दें, उतार रहे हैं। और अर्थिंग के लिए देख सकते हो यहाँ पे खड्डा किया जाएगा और अर्थिंग के लिए खड्डे हो गए हैं। और अर्थिंग की जो रॉड है उनको डाला जा रहा है और हर रॉड के लिए एक एक बैग है उसको डालेंगे, पानी डालेंगे, ये केमिकल डाला जा रहा है अर्थिंग के लिए। आप देख सकते हो दोस्तों पाँच अर्थिंग है हमने यहाँ पे, जिस हिसाब से जगह थी, स्पेस था, उसी के हिसाब से यहाँ पे अर्थिंग की रॉडों को लगाया गया है। मेरे को पता है स्पेस के लिए आप बोलोगे, मगर स्पेस जो है जितना हमको मिला हमने उतने को यूज़ किया। और रात में देखिए सभी वायरों को हम कनेक्ट करते हुए, और ये मेरे हाथ में लाइटर है, सभी में लग लगाकर हीट स्लिप लगाकर हम अर्थिंग की वायर को जोड़ देंगे।
तो यहाँ पे हमने अर्थिंग की वायरों को भी जोड़ दिया और ये है रोटरी स्विच। तो अब हम करेंगे इन्वर्टर की वायरिंग। तो उससे पहले आप देखिए रोटरी स्विच भी हमारे यहाँ पे लगेंगे। रोटरी स्विच का काम क्या है कि जब भी अगर मान लीजिए कि कोई भी सिस्टम में प्रॉब्लम आती है तो रोटरी स्विच क्या कर देगा, बाईपास कर देगा। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है कि सिस्टम में प्रॉब्लम आया तो आप बाईपास कर दो, जब भी इंजीनियर पहुंचेगा उसको देखेगा, मगर आप क्या करोगे, आपका सिस्टम तो चालू रहेगा ना जो भी चलना है। तो हमारा ये देख सकते हो रोटरी स्विच के लिए यहाँ पे हमने बॉक्सेस को लगा दिया है। तो तीन यहाँ पे रोटरी स्विच लगेंगे और उन रोटरी स्विच का काम मैंने आपको बता दिया कि वो बुरे टाइम पे काम में आते हैं कि अगर हमको इन्वर्टर काम नहीं कर रहा है तो हम उसको बाईपास कर दें। और देखिए वो लगाने के बाद रात में हमने लगाया केबल ट्रे, क्योंकि दिन में दोस्तों हो रही थी बारिश, उसने ज़्यादा काम करने नहीं दिया। तो अब हम केबल ट्रे को लगा रहे हैं रात में। तो केबल ट्रे भी लगाना बहुत ज़रूरी है जिससे कि हमारी जो वायर है वो दिखे ना, सारी छुप जाए। और फिर दोस्तों रात में फिर बारिश हो गई, फिर से हमने क्या किया, रात में प्लानिंग किया था कि काम करेंगे काम करेंगे, मगर बारिश ने काम नहीं करने दिया। इन्वर्टर को फिर से मैंने ढक दिया। ढकना बहुत ज़रूरी था क्योंकि काफ़ी तेज़ हवाएं चल रही थी और सब हमारा यहाँ पे लग रहा था। आप देख सकते हो किस तरीके से हमने स्टूल को लगाया है और बारिश कितनी तेज़ हो रही है। तो यहाँ पे हुआ क्या कि देखिए हमने पैनल लगा लिया, स्टैंड लगा लिया, मगर सिर्फ इन्वर्टर की वायरिंग करने में मेरे को एक हफ्ता लग गया क्योंकि इतनी बारिश ने हमको दुखी किया। तो देख सकते हो मॉर्निंग में कुछ इस तरीके से हमने पन्नियों को हटा के अपना इन्वर्टर आप देख सकते हो कितना सेफ है। तो हमारी केबल ट्रे लग गई, रोटरी स्विच लग गया और पॉलीथीन अभी भी ऊपर की तरफ लगा हुआ है, तो उसको हम नहीं हटाएं क्योंकि यहाँ पे जो है मौसम ख़राब हो रहा है, कभी भी बारिश आ जा रही है, दिन में रात में, कोई कह नहीं सकता, क्योंकि हमारा दो दिन का काम और इसने एक हफ्ते लगा दिया बारिश की वजह से, एक हफ्ता लग गया हमको। तो ये सारी जो वायरिंग है ये देख सकते हो यहाँ पे इनको हम सीधा कर रहे हैं। और अब हम करेंगे आ, जो हमारी सोलर पैनल की जो वायरिंग है वो डीसीडीबी बॉक्स में हम करेंगे वायरिंग। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पहले केबल ट्रे थोड़ी बहुत नहीं लगी थी उसको भी हम अभी लगा लेते हैं। और लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो हमारी जो सोलर पैनल की जो वायर है उसको हम डीसीडीबी बॉक्स के साथ जोड़ेंगे। तो ये देखिए एस फोर स्ट्रिंग फोर हो गई, सब पे लिखा हुआ है स्ट्रिंग वन स्ट्रिंग टू। तो हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग फोर को लेके जाएंगे। तो ये हमारा फोर ये रहा, क्योंकि हम नंबर के हिसाब से ही करेंगे। तो फोर का देखिए प्लस की वायर है, तो प्लस की वायर हम यहाँ पे फ्यूज़ में लगाएंगे। हमने उसमें प्रॉपर तरीके से लग लगा लिया है और टाइट कर दिया है।
और ये प्लस की वायर आ गई है और इसकी माइनस की वायर को भी लगा देंगे यहाँ पे। और वहाँ पे देखिए नीचे हम स्टिकर भी लगाते चले जाएंगे कि हमारा जो स्टिंग वन टू थ्री फोर किधर किधर आया है। तो यहाँ पे हमारा जो स्टिंग है वो फोर का है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारी फोर स्टिंग का जो है उस वायर को हम यहाँ पे लगा रहे हैं। और जैसे ही हमने यहाँ पे वायर लगाया, अब हम चेक करते हैं स्टिंग फोर का करंट। तो यहाँ पे कितना करंट आ रहा है, दो सौ सड़सठ के आसपास आ, सॉरी तीन सौ सड़सठ के आसपास आ रहा है, थ्री थ्री सिक्स सेवन के आसपास आ रहा है। स्टिंग फोर का वोल्टेज बढ़िया है दोस्तों इस समय। और अब हम स्टिंग थ्री को भी हमने लगा दिया है दोस्तों, क्योंकि माइनस डायरेक्ट रहता है और प्लस में ही फ्यूज़ की वायर लगती, फ्यूज़ लगता है और एसपीडी है। तो हमारा यहाँ पे दो स्टिंग लग गई हैं डीसीडीबी बॉक्स में। ये देखिए तीन सौ, थ्री सिक्स नाइन, तीन सौ उनसठ के आसपास, उनहत्तर के आसपास था सॉरी। और ये स्टिंग वन भी लगा रहे हैं हम, स्टिंग टू हो गया। तो हमारी जो सर्किट बने हुए हैं उन्हीं को हम लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्टिंग ये वन है, ये स्टिंग वन का लग गया प्लस और माइनस की वायर। और फ्यूज़ को दोस्तों मैंने पहले ही निकाल रखा है। स्टिंग वन का मैं भी चेक कर लेता हूँ, क्योंकि हमने यहाँ पे ये देखिए तीन सौ इकहत्तर आ रहा है, तीन सौ सत्तर आ रहा है, ठीक है इसका भी। और स्टिंग टू को भी हम लगा लेते हैं। तो टू देखिए, ये देखिए टू रहा, ये हमारा two, string one two, two को भी हम चेक कर लेते हैं। टू का कितना आ रहा है स्टिंग, तीन सौ साठ के आसपास आ रहा है, ठीक है दोस्तों। बट अभी जो है हमारी चार स्टिंग लगी है, स्टिंग वन टू थ्री, तीन हमारे तीन चार सर्किट हमारे लग चुके हैं। अब एक सर्किट बचा है, मगर एक सर्किट क्या है, एक में हमारे छः पैनल हैं और एक में दो पैनल, दो पैनल यहाँ के हैं और छः पैनल जो है वो ऊपर की तरफ हैं, जैसा कि मैं आपको उंगली से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को यहाँ पे जोड़ देंगे, छः और दो आठ पैनल कर देंगे। तो इन दोनों को सीरीज करेंगे हम इसी बॉक्स के अंदर, जो हमारा आ, जो D C D B box one in one out का है ना, उसी के अंदर ही हम इसको सीरीज कर देंगे। और सीरीज करने के लिए हम यूज़ करेंगे एम सी फोर कनेक्टर। पहले आप देख सकते हो यहाँ पे जो दो पैनल है उसका वोल्टेज आप देखिए कितना आ रहा है, नब्बे वोल्टेज आ रहा है दो पैनल का, ठीक है दोस्तों। सीरीज करने से पहले, क्योंकि जब भी हम सीरीज करते हैं तो क्या होता है, वोल्टेज प्लस होता है, एम्पियर सेम रहता है। दो पैनल का आ रहा है दो सौ नब्बे।
और जब भी हम पैरेलल करते हैं तो पैरेलल में क्या होता है कि हमारा जो वोल्टेज है वो सेम रहता है, एम्पियर प्लस होता है। तो यहाँ पे क्या किया है हमने, अभी देखिए मैं अब जो हमारा छः पैनल है, अब छः पैनल का आप वोल्टेज देखिए कितना है। ये देखिए ऊपर से पैनल आ रहा है, पी वी सिक्स लिखा हुआ है मैंने उस पर कि मेरे को भी याद रहे। तो हम यहाँ पे इसका भी चेक कर रहे हैं। पहले मैंने इसका चेक करके दिखा दिया है, मगर एक बार चेक करना बहुत ज़रूरी है। आ, इसका देख सकते हो दो सौ चौहत्तर के आसपास आ रहा है, टू सेवन फोर के आसपास आ रहा है। ठीक है, यहाँ के छः पैनल ऊपर के हैं, दो पैनल हमारे नीचे के हैं, तो आठ पैनल हैं। अब हम क्या करते हैं, इनको करते हैं सीरीज। तो हम सीरीज किस तरीके से करेंगे दोस्तों आप देखना। तो अभी थोड़ा सा हिल चुका है, तभी ये उल्टा सीधा रीडिंग दिखा रहा है। ये देखिए यहाँ पे हम कर देंगे एम सी फोर कनेक्टर लगाएंगे। तो जो दो पैनल का है उसका हमने प्लस ले लिया है और जो छः पैनल का है उसका हम ले लेंगे माइनस। तो ये रहा हमारा माइनस। तो हम क्या करेंगे, इस माइनस को कट कर लेंगे और यहाँ पे इसके अंदर से ही निकाल लेंगे। तो एक प्लस पहुँच गया, एक माइनस पहुँच गया। अब इन दोनों को हम क्या कर देंगे, एक एम सी फोर कनेक्टर लगा के इसको यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा एम सी फोर कनेक्टर है। पहले हम इसको बना लेते हैं और बनाने के बाद फिर हम इसमें लगाते हैं। तो आप देख सकते हो मैं एम सी फोर कनेक्टर अभी बना रहा हूँ पंचिंग टूल की मदद से, आ, प्लास की मदद से, क्योंकि आ, उसको बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो हमारा एम सी फोर कनेक्टर बन गया, उसको मैं टाइट कर रहा हूँ। तो एक वायर में हमने लगा दिया है और दूसरी वायर में फिर हम बना रहे हैं और इसको भी हम करते हैं टाइट। तो जो है हमारा एम सी फोर कनेक्टर दोनों में बन गया और इसको हम इस तरीके से लगा देते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे हमने सीरीज कर दिया है। तो हमारे छः दो आठ पैनल हो गए, आठ पैनल का हमने सीरीज कर दिया और इसको मैं यहाँ पे लॉक टाई कर देता हूँ और यहाँ पे सेट कर दिया और एक लॉक टाई अंदर से कर देता हूँ कि वो कहीं ना जाए। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि छः दो आठ पैनल यहाँ पे हमने सीरीज कर दिए हैं। तो सीरीज करने के बाद जो हमारी जो वायर है उनका हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि अब कितना आ रहा है। देखिए मैंने फिर वोल्टेज पे सेट कर दिया क्लैम्प मीटर को। सेट करने के बाद ये आप देख सकते हो यहाँ पे। और इस चीज़ को बड़े ही ध्यान से दोस्तों आप करना, अगर आप इस वीडियो को देखकर कुछ सीख रहे हो। देखिए तीन सौ तिरसठ आ गया, ठीक है दोस्तों, वोल्टेज बढ़िया आ रहा है क्योंकि बहुत हैवी करंट लग सकता है आपको, सेफ्टी के साथ ध्यान रखें अगर आप इस तरीके का काम करते हो। और ये देख सकते हो हमारे पांच स्टिंग तैयार हो गई हैं। तो सब में हमने स्टिकर को लगा दिया और लगाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो फ्यूज़ मैंने किसी में नहीं लगाया है। मैं इसको अभी सही से लगा देता हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा था दोस्तों। ये देखिए तो हमारे पांच स्टिंग जो है यहाँ पे प्रॉपर तरीके से तैयार हो गए हैं।
और अभी हमने फ्यूज़ नहीं लगाया, फ्यूज़ हम तब लगाएंगे जब हमारा इन्वर्टर में वायरिंग होगी, इन्वर्टर में कंप्लीट वायरिंग हो जाएगी तब हम लगाएंगे। और प्लस की लगने के बाद ये हम माइनस की वायर को भी लगा देते हैं, तो हमारी ये प्रॉपर तरीके से पांच स्ट्रिंग तैयार हो गए हैं। स्ट्रिंग तैयार होने के बाद देखिए एक स्ट्रिंग वन, स्ट्रिंग टू, ये थ्री, फोर और ये फाइव, तो आठ पंजे चालीस, तो आठ आठ पैनल हमने पांच हिस्सों में बांट दिए हैं, पांच स्ट्रिंग हमारी हो गई और पांचों इन्वर्टर में हमारे आठ आठ पैनल की वोल्टेज जाएगी। और ये देख सकते हो दोस्तों फिर बारिश शुरू हो गई है। इतना काम किया फिर हमने अपने हाथ को रोक दिया, कुछ नहीं कर सकते हम बारिश में, क्योंकि हम इन पन्नी को हटाएंगे पानी चला जाएगा तो प्रॉब्लम करेगा। देखिए बारिश इतना हुआ कि पानी भर गया है, उलझना पड़ रहा है डब्बे डुब्बे से, इतना पानी। बारिश बहुत हुआ दोस्तों। जिस दिन हम जिस समय ये वायर वायरिंग कर रहे थे, सोलर पैनल इंस्टॉलेशन कर रहे थे, उस समय बहुत हो रहा था। और देखिए फिर से हमने इसको हटाया और हटाने के बाद फिर से हम काम शुरू करते हैं यहाँ पे। तो ये देख सकते हो काम को शुरू करने से पहले हम पन्नी को फिर ऊपर कर लेते हैं। और अब जो है हमारा डीसीडीबी बॉक्स की वायरिंग प्रॉपर हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इन्वर्टर से डीसीडीबी बॉक्स को जोड़ेंगे। तो एक इन्वर्टर की वायर को हम यहाँ पे ये देखिए यहाँ तक आएगा, जो डीसीडीबी का जो आउटपुट है इन्वर्टर में जा रहा है उस वायर को हम नाप रहे हैं। तो सभी इन्वर्टर के लिए वायरों को हम नाप लेंगे कुछ इस तरीके से। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, वायरों को नाप रहे हैं और वायर नापने के बाद सभी वायरों में हम लगाएंगे लग, पंचिंग टूल की मदद से प्रॉपर तरीके से लग लगाएंगे। ये देख सकते हो हमने लग लगा ली है और हीट स्लिप की मदद से उसमें चिपका रहे हैं, हीट स्लिप लगा रहे हैं कि एक्स्ट्रा जो पेयर होते हैं वो ना निकले। तो हमारी जो है वायर बन के तैयार हो गई है, जो कि डीसीडीबी बॉक्स से इन्वर्टर को करंट दिया जाएगा सोलर पैनल का, यानी कि वोल्टेज देंगे सोलर पैनल की। तो ये देख सकते हो सभी दोनों तरफ हमने लग लगा लिए, जिसको पिन टाइप लग बोलते हैं, और वायर हमने तैयार कर लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इन्वर्टर से जोड़ेंगे डीसीडीबी बॉक्स। तो एक इन्वर्टर में हम आठ पैनल देंगे, पांच इन्वर्टर में हम दे देंगे चालीस पैनल। तो यहाँ पे लिखा हुआ है PB PB plus PB minus. देखिए पीबी प्लस का निशान है और पीबी माइनस, प्लस और माइनस का दिया है, नेगेटिव और पॉजिटिव का दिया हुआ है। तो उसी तरीके से हम वायरिंग करेंगे। तो ये देख सकते हो यहाँ पे प्लस लगा लिया, माइनस की वायर को हम लगा रहे हैं अभी। लगाने के बाद जो केबल ट्रे है वहाँ से कुछ इस तरीके से हम निकाल लेंगे।
और यहाँ पे फ्यूज़ है, फ्यूज़ का जो आउटपुट आया हुआ है डीसीडीबी बॉक्स का, हम उसके साथ लगाएंगे। यहाँ पे कुछ इस तरीके से पहले समझते हैं और समझने के बाद इस तरीके से हम टाइट करेंगे। तो आप देख सकते हो हमारा जो पहला फ्यूज़ है वो उसका वायरिंग कर रहे हैं, यानी कि पहले स्ट्रिंग की जो है उसको हम वायरिंग कर रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने पहले स्ट्रिंग की वायरिंग कर ली है और वो हमारा पहले इन्वर्टर के साथ लग गया है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो पहले इन्वर्टर के साथ लग गया है। और लगने के बाद हमारा जो है दूसरा इन्वर्टर की भी हम वायरिंग करेंगे। ये कुछ इस तरीके से ये हमारा दूसरी स्ट्रिंग के साथ दूसरा इन्वर्टर की वायरिंग कर रहे हैं और उसमें प्रॉपर तरीके से हमने लग लगाया है। तो हमारा दूसरा इन्वर्टर की वायरिंग कर रहे हैं और ऐसे ही देखिए ये इन्वर्टर का ये रहा। तो string one one inverter, string two two inverter, इस तरीके से हम सभी को करेंगे। और ये हमारा तीसरा इन्वर्टर है, तो इस तीसरे इन्वर्टर की भी हम वायरिंग करेंगे तीसरी स्ट्रिंग में। तो इस तरीके से करते हैं कि हमको भी कंफ्यूज ना हो कि कौन सा इन्वर्टर में कौन सी स्ट्रिंग की वायर गई है। तो ये तीसरा का हमारा तीसरे में जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम बना रहे हैं। तो तीसरे का हम डालेंगे तीसरे में, ये हमने तीसरे में भी लगा दिया है। और चौथे का हम लगाएंगे चौथे में। तो ये देखिए अभी सॉरी तीसरे का है दोस्तों, चौथे का अभी हमने वायरिंग नहीं की है। ये तीसरे का तीसरी स्ट्रिंग में गया, तीसरे इन्वर्टर का तीसरी स्ट्रिंग में हमने वायरिंग कर दी है। आप पीछे से देखिए कुछ इस तरीके से हम वायरिंग कर रहे हैं। और ये है हमारा पांचवा, चौथा भी हमने कर दिया है, पांचवे का हमारा ये पांचवे स्ट्रिंग में गया। तो इतनी जो है हमने प्रॉपर तरीके से इसकी वायरिंग कर दी है। तो हमारे जो इन्वर्टर है पाँच के पाँच इन्वर्टर में हमने सोलर पैनल की जो वायरिंग है उसको जोड़ दिया है, जो कि सोलर पैनल की वायर हमारी डीसीडीबी बॉक्स में आई है। डीसीडीबी जो बॉक्स होता है वो होता है सेफ्टी के लिए। तो देखिए पहला इन्वर्टर का पहला स्ट्रिंग में दिया मैंने, और ये दूसरे इन्वर्टर का दूसरा स्ट्रिंग ये जैसे कि यहाँ पे आया, और तीसरे का ये तीसरा, और जो चौथा है वो हमारा ये रहा, चौथा इन्वर्टर ये है, और पांचवे का ये रहा। तो हमने सभी में सोलर पैनल की वायरों को लगा दिया है। और लगाने के बाद मैं वायरिंग कुछ इस तरीके से करूंगा कि आपको भी समझ में आएगा, स्टेप बाय स्टेप, पहले ये, पहले ये, पहले ये। तो अभी देख सकते हो हमने सोलर पैनल की वायरों को लगा दिया है। बारी आती है अर्थिंग की वायर को जोड़ने का। तो हम यहाँ पे अर्थिंग की जो वायर है वो लगाएंगे डीसीडीबी बॉक्स में जो हमारी एसपीडी लगी हुई है उसमें। तो देख सकते हो यहाँ पे ये हमारी एक मेन वायर है और इसको हम यहाँ से लूप करेंगे और सभी को इस तरीके से नाप रहे हैं, कट कर रहे हैं ये यहाँ से इसको। तो हमारी पांच एसपीडी हैं, पांचों एसपीडी की जो वायर है उसमें हम अर्थिंग की वायर को जोड़ेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पे जो टू इन टू आउट का जो डीसीडीबी बॉक्स है उसमें दो एसपीडी है, मगर वहाँ पे वायर सिर्फ एक ही लगेगी क्योंकि दोनों की जो अर्थिंग है वो कॉमन है, कुछ इस तरीके से देख सकते हो आप। तो हमने यहाँ पे वायर को लगा दिया है और लगाने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों, तो हमारी जो है स्टिंग वन और टू के अंदर अर्थिंग की वायर को हमने अभी लगा दिया है। सिर्फ वायर को लगाया है, उसको मेन अर्थिंग के साथ अभी नहीं जोड़ा है। तो अब हम पहले वायर को सेट करते हैं और ये हमारी एसपीडी तीन और चार और पाँच, इन सभी में हमने अर्थिंग की वायर को कनेक्ट कर दिया है। देख सकते हो अर्थिंग हमने दे दी है सभी एसपीडी में, जो कि सेफ्टी के लिए होती है। तो आप देख सकते हो यहाँ से कुछ इस तरीके से हमने लुप किया है, यहाँ से ये और वहाँ से कुछ ऐसे करके। तो हमारी जो है एसपीडी में अर्थिंग की वायर हो गई है, सोलर पैनल में सोलर पैनल की इन्वर्टर के साथ वायरिंग हो गई है। और अब हम स्टिकर लगा देते हैं इन्वर्टर वन और ये हमारा इन्वर्टर टू और ये हमारा तीसरे नंबर का इन्वर्टर हो गया और चौथे पांचवे हमने स्टिकर लगा लिए। तो ये है हमारी आउटपुट की वायर जिसको हम अभी नाप रहे हैं। तो देखिए आउटपुट की वायर जो हमारी पैरेलल बॉक्स में जाएगी, यानी कि सोलर इन्वर्टर से जो आउटपुट करंट निकलेगा वो हमारा पैरेलल बॉक्स में जाएगा। तो देखिए सभी वायरों को हम नाप रहे हैं जो कि पैरेलल बॉक्स में जाएगी। और वायर का जो साइज है दोस्तों six M M two core wire है, तो इसको हम यहाँ पे नाप रहे हैं। तो ये देख सकते हो दोस्तों। और ये जो सिक्स एम एम की जो वायर है टू कोर की, इसके अंदर जो है अट्ठारह से बीस एम्पियर का करंट जाएगा। और ये देखिए हमने वायरों को नाप लिया है, ये आउटपुट वायर है, पैरेलल बॉक्स में जाएगी। और इन वायरों को हम क्या करेंगे, नापने के बाद हमने स्टिकर लगा लिया है कि एक नंबर इन्वर्टर, दो नंबर इन्वर्टर किसकी कौन सी है। तो अब हम क्या करते हैं, देखिए पांच वायरें हैं, इन सभी वायरों का जो पीवीसी लेयर है, क्योंकि डबल कोर वायर है तो उसको निकालेंगे और हम इसमें लग लगा के पंच करेंगे। तो ये देख सकते हो लग लगा के पंच कर रहे हैं, जो कि पिन टाइप लग यहाँ पे लगेंगे। तो एक तरफ लग लगाएंगे हम पिन टाइप और दूसरी तरफ लग लगाएंगे हम रिंग टाइप, जो कि सिक्स एम एम के है। और हीट स्लिप की मदद से उसको हम आ, सेट कर रहे हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो हमारी जो है आ, हमने अभी हमारी जो वायरिंग है वो हमने आउटपुट के लिए बनाई है और ये हम जो है इनपुट के लिए भी वायरिंग को बना लेंगे रात में। तो देख सकते हो दोस्तों हमने आउटपुट और इनपुट दोनों की वायरों को हम अभी बना रहे हैं, लग लगा के सेट कर रहे हैं। तो ये हमारी देखिए ये है अभी आउटपुट की वायर। तो एक तरफ पिन टाइप हो गया और एक तरफ लग टाइप हो गया। और देखिए रात में हम और भी काम करेंगे, जैसे कि हमारे ये जो रूटी स्विच है, rotary switch as a change over की तरह काम करते हैं कि हमारी इसमें लाइन आएंगी, लाइनों को हम यूज़ करेंगे। तो चेंज ओवर की तरह ये यूज़ होता है इसमें रूटी स्विच। तो ये हमारा जो है तीन रूटी स्विच हैं, यानी कि तीन चेंज ओवर आप समझ लीजिए। तो इसके जो इंडिकेटर है उनकी वायरिंग की जा रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिकेटर की वायरिंग को करते हुए।
इन और ये देखिए हमारे पास जो वायर है अगले दिन मॉर्निंग हो गया। मॉर्निंग में अब हम काम करेंगे। तो ये देखिए हमारे पास इनपुट और आउटपुट की दोनों की दोनों हमने वायरों को बना लिया है। तो अभी जो है हम आउटपुट की वायरिंग करेंगे, यानी कि इन्वर्टर का जो करंट है वो पैरेलल बॉक्स में जाएगा, वो है पैरेलल बॉक्स। तो पैरेलल बॉक्स में क्यों जाएगा? क्योंकि वहाँ पे हमारे को पाँच किलो वाट से पच्चीस किलो वाट बनाना है, तो इसीलिए जा रहा है। सिंगल फेस और थ्री फेस वहीं पे होगा। तो देखिए यहाँ पे जो है पीछे की तरफ जो होता है ना आउटपुट की वायरिंग होती है, तो सबसे पहले हम आउटपुट की वायर लगा रहे हैं, तो न्यूट्रल और फेस यहाँ पे लगा रहे हैं क्योंकि टू कोर की वायर है। एल और एन वायरों को हम लगा रहे हैं और लगाने के बाद ये यहाँ से कुछ ऐसे गया और ये पैरेलल बॉक्स के पास यहाँ पे हमने छोड़ दिया है। इसको हम बाद में लगाएंगे, कनेक्शन करेंगे इस बॉक्स के अंदर। तो एक नंबर इन्वर्टर का हो गया है और ये है हमारा दो नंबर के इन्वर्टर का। तो जो, जो दो नंबर के इन्वर्टर का है उस वायर को भी हम यहाँ पे लगा रहे हैं। तो दो नंबर का जो इन्वर्टर है उसकी वायर का हमने न्यूट्रल और फेस दोनों को लगा रहे हैं। और ये आउटपुट की वायरें हैं दोस्तों, इतना आप समझ के चलिए। तो ये हमारे दो इन्वर्टर का जो है यहाँ पे आ गया है आउटपुट करंट, और इसमें हम स्टिकर भी लगाते जा रहे हैं, पहले भी लगे हुए हैं फिर भी हम लगा दे रहे हैं। और ये हमारा तीन नंबर का इन्वर्टर जिसका आउटपुट करंट जाएगा, क्योंकि अभी जो है दोस्तों ये पाँच पाँच किलो वाट के इन्वर्टर हैं। हम इनको दस किलो वाट भी करेंगे, पंद्रह किलो वाट भी करेंगे, जैसी ज़रूरत होती है उस तरीके से हम इसको करते हैं। तो वो पैरेलल बॉक्स पे ही वहाँ पे पैरेलल होंगे इन्वर्टर। तो हमारे तीसरा नंबर है, तो ये तीसरे नंबर को करें, क्योंकि यहाँ पे पच्चीस किलो वाट हमने करना है ना, तो सिंगल फेस और थ्री फेस हमने यहाँ पे करना है। तो ये देख सकते हो हमारे तीन इन्वर्टर का चला गया है और ये है हमारा और चौथे इन्वर्टर का। अभी सिर्फ मैं वायरिंग कर रहा हूँ, अभी बॉक्स में जब वायर करूँगा, वायरिंग करूँगा तब आप वहाँ पे समझना कि हम पैरेलल कैसे करेंगे। तो ये हमारे चौथे नंबर की जो वायर है उसको भी हमने यहाँ पे ले आए हैं पैरेलल बॉक्स के पास। वायर मैंने पहले ही नाप ली है और ये हमारा पांचवा का, पांचवा नंबर का जो इन्वर्टर है उसका आउटपुट की वायर को हम अभी लगा रहे हैं। और लगाने के बाद यहाँ पे हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। तो हमारे पाँच के पाँच इन्वर्टर की वायर जो है वो यहाँ पे आ गई है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि जो इसकी जो आउटपुट की जो वायरिंग है वो हमारी सारी यहाँ पे आ गई है। और आने के बाद ये देखिए हमारे पाँच के पाँच इन्वर्टर का जो आउटपुट करेंट की वायर है वो यहाँ पे आ गई है। और इस बॉक्स के अंदर हम करेंगे वायरिंग। तो इस बॉक्स के अंदर करना क्या है, हमारे देखिए थ्री फेस है ना, और ये यहाँ पे न्यूट्रल है, ऊपर से ऑलरेडी वायर को न्यूट्रल कॉमन हो रखा है, मगर उन वायरों को निकालना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे देखिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे फेस अलग रहेगा, न्यूट्रल अलग रहेगा, सेपरेट सेपरेट रहेगा। तो हमारा पाँच और पाँच दस, तो दस किलो वाट का एक फेस बनेगा आर। तो हमारा इसमें क्या है, आर के अंदर हम दो इन्वर्टर दे देंगे, यानी कि जो रेड फेस है जो हम बनाएंगे उसमें दो इन्वर्टर का पाँच पाँच किलो वाट को दस किलो वाट बनाएंगे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं आर वन और टू, आर वन और टू इन्वर्टर है, तो हमारा एक नंबर और दो नंबर का इन्वर्टर आर में आएगा। उन दोनों का जो करंट है यहाँ पे पैरेलल होगा। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टिकर है हम ढूंढते हैं कौन सा है, एक और दो इन्वर्टर, एक और दो, तो इन दोनों का जो फेस है वहाँ पे हम देखिए कॉमन कर रहे हैं। तो दोनों का जो फेस है उसको हम यहाँ पे कॉमन कर रहे हैं। जो दोनों इन्वर्टर का जो फेस करंट है उसकी जो वायर है उसको हमने यहाँ पे कॉमन कर दिया है। देखिए दोनों का फेस एक हो गया है, दोनों का आउटपुट फेस एक हो गया है, और न्यूट्रल को हम बाद में लगाएंगे। तो हमने वहाँ पे एक और दो लिख दिया है इन्वर्टर, और ये दस किलो वाट का हम यहाँ पे स्टिकर लगा लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे, तो हमारा जो ये इन्वर्टर होगा एक आर हो गया ये, तो ये हमारा दस किलो वाट का ये हो गया। और दस किलो वाट हम येलो कलर में देंगे। ये देखिए दस किलो वाट हम इसमें दे रहे हैं। इसमें हमारा है दस किलो वाट तीन और चार, चार नंबर जो है हमारा दस किलो वाट है। तो यहाँ पे देखिए दस किलो वाट का जो मैं स्टिकर है उसको बना रहा हूँ। स्टिकर इसलिए बना रहा हूँ कि अगर कोई नया जाता है उसको समझने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ तीन और चार का जो आउटपुट फेस है वो यहाँ पे पैरेलल हो गया है, फेस यहाँ पे पैरेलल हो गया है। न्यूट्रल अभी मैंने अलग ही रखा है, न्यूट्रल को भी सेम ऐसे ही करना पड़ेगा। ये देख सकते हो दोस्तों। और बचा है ब्लू कलर का फेस, तो न्यूट्रल कॉमन है। पांचवा नंबर का जो हमारा इन्वर्टर है वो किसी के साथ पैरेलल नहीं हो रहा है, वो सेपरेट रहेगा, वो सिर्फ पाँच किलो वाट का ही लोड उस पर रहेगा। तो उसको हम ब्लू में डाल देंगे। तो ये जो हमारा ब्लू कलर का जो फेस है इसमें पाँच किलो वाट का इन्वर्टर प्लस है, तो हम इसको डाल देंगे ब्लू में। तो ब्लू में कुछ इस तरीके से डाल देंगे, ये देखिए दोस्तों। तो हम ब्लू में हमने डाल दिया है पाँच किलो वाट पाँच नंबर का इन्वर्टर, इसमें पाँच नंबर का इन्वर्टर है। और इन सब का जो न्यूट्रल है वो अभी अलग-अलग है। वैसे ही हम यहाँ पे स्टिकर बना देते हैं फाइव के डब्ल्यू, तो ये हमारा फाइव के डब्ल्यू का हो गया फेस हो गया ये, ये देखिए। तो ये हमने इस पे स्टिकर लगा दिया है। तो इसके जो न्यूट्रल हैं, जैसे कि हमारा एक नंबर और दो नंबर का जो इन्वर्टर था उन दोनों का न्यूट्रल को हम करेंगे कॉमन, और ऊपर से जो पैरेलल हो रखे हैं ना सभी न्यूट्रल कॉमन हो रखे हैं, उन वायरों को अभी हम निकाल देंगे, क्योंकि इन वायरों को मैंने ही लगाया था। थोड़ा सा यहाँ पे रॉन्ग हो गया था, न्यूट्रल कॉमन नहीं करना था, इसका न्यूट्रल भी सेपरेट जाना था।
तो इस, इन दोनों का जो न्यूट्रल है, एक और दो का जो न्यूट्रल है, उन दोनों को हम कॉमन करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से। तो इसका भी न्यूट्रल कॉमन हो गया। और जो हमारा तीन और चार का जो इन्वर्टर है उसका जो न्यूट्रल बचा है उन दोनों को भी हम कॉमन करेंगे, क्योंकि उन दोनों का जो न्यूट्रल है वो दस दस किलो वाट का हो रहा है ना, तो उसको भी हम कॉमन करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अभी ढूंढ रहा हूँ कौन कौन सा इसका न्यूट्रल है। तो ये दोनों जो है न्यूट्रल हैं उसके, तीन और चार इन्वर्टर के दोनों न्यूट्रल हैं, इनको भी हमने कॉमन कर दिया है। तो ये दस किलो वाट का जो हो गया हमारा इन्वर्टर, और ये सिर्फ पाँच किलो वाट का एक न्यूट्रल बचा हुआ है, तो इसको हम सेपरेट एक रख देंगे। तो देखिए न्यूट्रल भी हमारा सेपरेट हो गया है और जो हमारा फेस है वो भी सेपरेट सेपरेट हो गया है। देखिए यहाँ पे तो हमारा इस तरीके से सेपरेट हो गया है। तो ये हमारा पाँच किलो वाट, ये दस किलो वाट और ये दस किलो वाट, टोटल हो गया पच्चीस किलो वाट। तो एक हमारा हो गया रेड येलो ब्लू। तो हम इसी तरीके से थ्री फेस हमारा ये बन चुका है। तो हम क्या करते हैं, लॉक टाई से थोड़ा सा सेट कर देते हैं कि ये मिक्स ना हो और इसको फिनिशिंग दे देते हैं थोड़ा सा। तो देख सकते हो यहाँ पे दस किलो वाट ये रहा, दस किलो वाट ये रहा, तो ये है दस किलो वाट और ये वाला जो बचा है ये पाँच किलो वाट का इन्वर्टर है। तो अब आपने देख लिया हमारे इन्वर्टर जो है वो पैरेलल हो गए, न्यूट्रल भी हमारे सारे सेपरेट हैं, पैरेलल हो रखे हैं न्यूट्रल भी। तो इतना काम करने के बाद अब बारी आती है दूसरे काम को। आप इस चीज़ को बड़े ही ध्यान से समझ लीजिए दोस्तों। तो हमारा यहाँ पे इतना काम हो गया है, तो अब बारी आती है हमारी इन्वर्टर में इनपुट वायर कनेक्ट करने की। मगर उससे पहले जो हमारा ए सी डी बी बॉक्स है उसमें जो हमारा इनपुट सप्लाई आएगी उस वायर को नापने की। तो ये हमारी फोर कोर सोलह एम एम की वायर है, उसको हमने कट कर लिया है और पहले हम उसको लगाएंगे। तो उसमें देखिए लग लगा के पंच कर रहे हैं प्रॉपर तरीके से। तो ये देखिए हीट स्लिप की मदद से हम इसको पूरा वायर को सेट कर रहे हैं। तो अब हमारा इनपुट का काम हो रहा है, इन्वर्टर में हम इनपुट की करंट देंगे, मीटर का सप्लाई देंगे, तो उसके लिए। तो ये देख सकते हो यहाँ पे हमने वायर को छील लिया है, लग लगा लिया है। तो ये देखिए ग्लैंड की मदद से हम ऊपर को वायर कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, थ्री फेस में जब भी काम करते हैं तो सबसे पहले लगाना पड़ता है न्यूट्रल। तो रेड ये रहा, येलो, ब्लू और ये हमारा न्यूट्रल है। सबसे पहले जो भी थ्री फेस में काम करते हैं तो सबसे पहले लगाते हैं न्यूट्रल। तो हमारी जो न्यूट्रल की वायर है हम इसको लगाएंगे और थोड़ी सी वायर को एक्स्ट्रा रखा है कि फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम आए तो वायर का भी छोटी ना बढ़े, चाहे फोल्ड करके हम रख देंगे। तो हमने न्यूट्रल लगा लिया है और लगाने के बाद हम लगा रहे हैं ब्लू कलर की वायर को ए सी डी बी बॉक्स में थ्री फेस का करंट देते हुए। और ये देख सकते हो यहाँ पे येलो भी लगा दिया और ये है हमारा रेड।
तो हमारा जो ब्लू वायर है उसमें सिर्फ तिरसठ का है, बाकी 125 एम्पियर की एमसीबी लगी हुई है। तो इस तरीके से हम सभी को बांट देंगे। आप देखिए सभी वायरों को हमने लूप कर दिया है, एक्स्ट्रा वायर जो था। तो हमारा इतना काम हो गया है दोस्तों। होने के बाद अब बाकी का जो काम है उसको हम करेंगे। देखिए यहाँ से हमारी जो मेन वायर आई थी, जो नीचे मीटर बॉक्स से सीधे आ रही थी, उस वायर को हमने एसीडीबी में कनेक्ट किया और उसके बाद हम इस एसीडीबी बॉक्स और पैरेलल बॉक्स में यहाँ पे अर्थिंग की वायर को जोड़ेंगे। तो देखिए इन दोनों की जो अर्थिंग वायर है वो कॉमन एक वायर है, तो इन दोनों को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। ये देखिए एसीडीबी की जो अर्थ की एसपीडी है उसके साथ हम इस वायर को लगा देंगे। तो ये आप देखने को मिल रहा होगा एसपीडी की अर्थिंग की वायर लगी हुई है और उसके साथ हम ये जो ग्राउंड से जो अर्थिंग आ रही है उसको जोड़ देंगे। तो ये देखिए तीनों फेस हो गए और सबका न्यूट्रल यहाँ पे कॉमन है, सबका न्यूट्रल कॉमन है। तो अर्थ की वायर को हम यहाँ पे पहले लगा देते हैं। तो हम गोटी की मदद से उसका बोल्ट खोलते हैं, नट खोलते हैं सॉरी। तो नट खोलने के बाद ये देखिए अच्छी तरीके से हम टाइट कर लेते हैं और इधर जो हमारा पैरेलल बॉक्स है उसमें भी हम अर्थिंग दे देते हैं। तो अर्थिंग कुछ इस तरीके से हम देंगे, अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे इसको। और दोस्तों अभी मेन सप्लाई सारा कुछ बंद है तभी हम काम कर पा रहे हैं। तो ये देख सकते हो हमारा यहाँ पे एसपीडी में हमने अर्थिंग दे दिया है, पैरेलल बॉक्स में भी अर्थिंग दे दिया है और हमारा जो एसीडीबी बॉक्स है उसमें भी हमने अर्थिंग दे दिया है। तो अब बारी आती है इनपुट सप्लाई देने की। तो ये देखिए यहाँ पे थ्री फेस है, एक दो, दो इन्वर्टर हैं, इन दोनों में हम एक ही फेस देंगे। ये देख सकते हो यहाँ पे दो इन्वर्टर है, दोनों इन्वर्टर को हम एक ही फेस देंगे। दो इन्वर्टर, ये देखिए सब फेस की जो वायर है पहले मैं ऊपर ले लेता हूँ। अब हम इनपुट करंट दे रहे हैं ना, तो यहाँ पे देखिए जो रेड कलर का जो हमारा है यहाँ पे हम इनपुट देंगे। तो एक नंबर और दो नंबर का जो इन्वर्टर है उन दोनों को एक ही फेस देंगे चार्जिंग के लिए, अगर लाइट ना हो, सॉरी लाइट से चार्ज करने के लिए कि मौसम ख़राब है तो हम इससे भी चार्ज कर सके। तो देखिए हमने रेड में दो इन्वर्टर दिए हैं, येलो में भी तीन और चार इन्वर्टर का जो है उसको दिया है। देख सकते हो यहाँ पे इन्वर्टर तीन और चार दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे स्टिकर लगा रहे हैं और लगाने के बाद आप देख सकते हो कुछ एक नंबर दो नंबर इन्वर्टर हो गया, दस किलो वाट का यहाँ से जाएगा। ये देखिए तीन नंबर और चार नंबर का हमारा यहाँ से जाएगा। और जो ब्लू वाला है वो हमारी उसमें सिर्फ वाई का फेस जाएगा और पाँच किलो वाट का, उसकी एमसीबी भी तिरसठ की लगी हुई है। तो इस तरीके से पाँच नंबर का जो इन्वर्टर है उसमें हमारा वाई फेज जाएगा, उससे चार्ज करेगा। जब मौसम ख़राब है तो क्या करेंगे, धूप नहीं निकलेगी तो ग्रिड से चार्ज करेगा। और इनका जो न्यूट्रल है दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि न्यूट्रल यहाँ पे सेपरेट नहीं रहे, यहाँ पे न्यूट्रल सारे कॉमन हो जाएंगे। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे न्यूट्रल अगर हम अलग-अलग भी लगाते हैं तो ऊपर से पहले ही वो कॉमन हो रखे हैं, आपस में जुड़े हुए हैं। तो हम यहाँ पे न्यूट्रल कोई सा किसी में लगा देंगे क्योंकि सब एक है यहाँ पे न्यूट्रल। तो देखिए अच्छी तरीके से हम टाइट कर देते हैं। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे फिर भी हम नंबर वाइज नंबर लगा रहे हैं कि एक इन्वर्टर का न्यू, एक और दो का इन्वर्टर का न्यूट्रल है, तीन और चार का इन्वर्टर का है। तो ये देखिए रेड हो गया, ये हमारे तीनों एमसीबी हो गए, चार एमसीबी हो गए दोस्तों, एक न्यूट्रल का भी ये लगा हुआ है और ये एसपीडी में अर्थिंग की होगी। ये देखिए तीनों फेस, एक नंबर और दो नंबर का इन्वर्टर है, इसमें हम दे रहे हैं, इसको एक करंट दे रहे हैं। और तीन और चार का है ये, और इसका ये न्यूट्रल है, इसका ये, इसका ये। तो यहाँ पे हमने दे दिया है। तो हमारा जो इन्वर्टर है उसकी वायर को हमने जोड़ दिया है एसीडीबी बॉक्स में, मगर अभी जो है हमारे इन्वर्टर में इनपुट करंट की वायर को हमने जोड़ा नहीं, अभी सिर्फ हमने एसीडीबी बॉक्स में ही वायरिंग की है। तो अब हम करेंगे इसके अंदर वायरिंग। तो पहले हम वायर को सेट करते हैं। तो एक नंबर के अंदर देखिए हम इनपुट दे रहे हैं, ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो हमारी ये इनपुट है, इनपुट करंट देते हुए हम मीटर का, तो हम इनपुट करंट यहाँ पे देंगे। तो हमारा जो है इनपुट सप्लाई यहाँ से जाएगी एक नंबर इन्वर्टर में, और ये हमारा दो नंबर का भी हम इसी तरीके से देंगे। तो दोस्तों हम दो नंबर के इन्वर्टर को भी हम इनपुट वायर को जोड़ रहे हैं। तो इसी तरीके से हम सभी इन्वर्टर में वायरों को जोड़ेंगे। तो देख सकते हो दो नंबर भी कंप्लीट हो गया है हमारा, और ये तीसरे नंबर में हम इनपुट की वायर को लगा रहे हैं। ऑलरेडी हमारा एसीडीबी बॉक्स में पहले से ही वायर को हमने लगा दिया है, और हम इसको अच्छी तरीके से टाइट करेंगे। और टाइट करने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों ये हमारे तीन इन्वर्टर में वायरिंग है, इसमें भी हम वायर को लगाएंगे। और सारी जो वायरें हैं वो केबल ट्रे की मदद से ही सारी वायरें आ रही हैं। तो ये हमारा चौथे नंबर का इन्वर्टर है, तो हम इसमें भी अच्छी तरीके से लगा देंगे। इसमें देख सकते हो यहाँ पे हम टाइट कर रहे हैं वायर को, और यहाँ पे हम मशीन का यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ हाथ से पेचकस की मदद से कर रहे हैं, क्योंकि मशीन जो है हैवी। तो ये देखिए हमारा जो पांचवा इन्वर्टर है उसमें भी हम इनपुट की वायरों को लगा रहे हैं, और इसी तरीके से वायर लगाएंगे इनपुट की वायर, यानी कि हमारी आउटपुट जैसे हमने पांचों में लगाई है वैसे ही इनपुट भी हम सभी में लगाएंगे।
और ये देख सकते हो दोस्तों हमारा जो पाँच के पाँच इन्वर्टर में हमने इनपुट की वायरों को लगा दिया है, आउटपुट की वायर का भी कनेक्शन कर दिया है। अब बारी आती है दोस्तों इन्वर्टर में कनेक्शन करने की अर्थिंग की। तो हमारी जो अर्थिंग की वायर एक सेपरेट रहेगी, उस वायर को हम पहले यहाँ पे एक इन्वर्टर के साथ नापेंगे और सभी वायरों को हम क्या करें आ, क्या करेंगे, एक ही जगह पे पैरेलल कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैं इन्वर्टर को अर्थिंग देता हूँ, अभी वायर को नाप रहा हूँ सिर्फ, और वायर नापने के बाद हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से छोड़ रहे हैं और अभी सभी में लग लगा के प्रॉपर तरीके से हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हम वायरों को लग लगाते हुए, और लग लगाने के बाद सभी को हम सेपरेट सेपरेट वायर डाल देंगे, प्रॉपर तरीके से पंच करेंगे, लग लगाएंगे। तो ये हमारी जो अभी अर्थिंग की वायरों को हम लगा रहे हैं इन्वर्टर में, तो देखिए सभी की जो वायरें हैं वो हम एक जगह पे ले आए, सभी इन्वर्टर यानी कि पांच इन्वर्टर है, पांच के पांच इन्वर्टर की वायर को ले आए, और हमारी जो एक मेन अर्थिंग की वायर है वो उसको भी हम लेके आ गए यहीं पे, और एक हमने बड़ा सा आ, वो लगा दिया है, लग लगा दिया है, और उसमें सभी वायरों को पंच कर दिया और टेप मार दिया। और टेप मारने के बाद देखिए यहाँ पे लिख दिया इन्वर्टर अर्थिंग। तो ये जो वायर है हमारी इन्वर्टर अर्थिंग की वायर है, तो ये सभी को हमने यहाँ पे कॉमन कर दिया है। और अभी जो है इन्वर्टर में हमने अर्थिंग की वायर को नहीं जोड़ा था, तो अब लगा रहे हैं हम अर्थिंग की वायर, इनपुट में दे रहे हैं अर्थिंग की वायर। तो सभी को हम इनपुट देंगे अर्थ की वायर। हमारा एक इन्वर्टर में अर्थिंग की वायर लगा दिया है और ये हमारा दूसरा इन्वर्टर है और ये है हमारा तीसरा इन्वर्टर। तो हम तीनों के तीनों इन्वर्टर में अर्थिंग की वायर को हम लगाएंगे। तो आप देख सकते हो तीन और चार, चौथा इन्वर्टर में हम अभी लगा रहे हैं। और ऐसे ही हमारा जो पांचवा इन्वर्टर है उसमें भी अर्थिंग की वायर को हम लगा लेंगे। तो दोस्तों आपने यहाँ तक देख लिया कि हमारा इनपुट आउटपुट की वायर लग गई है, अर्थिंग की वायर लग गई है और सोलर पैनल की भी वायर लग गई है। तो अब जो वायर बची है वो बैटरी की वायर बची है इसमें इन्वर्टर में वायरिंग होने की। तो हम किस तरीके से करेंगे आप देखना। तो अभी आप देखिए जो हमने अभी वायरिंग की है उतनी वायरिंग आप देख सकते हो कि हमने किस तरीके से यहाँ पे कनेक्शन किया है। आप इस चीज़ को समझ लीजिए। और अब बारी आती है बैटरी के कनेक्शन करने की। तो मगर बैटरी के कनेक्शन करने से पहले हम बैटरी को पैरेलल करेंगे। तो ये हमारा देख सकते हो यहाँ पे बस वायर है, उसके साथ हम लगाएंगे, पैरेलल करेंगे। पाँच की पाँच बैटरी है उन सभी को पैरेलल करेंगे। तो उसके लिए हम वायरों को कट कर रहे हैं। तो ये 25 एम एम की वायर है जिसको हम कटर की मदद से वायर को कट कर रहे हैं। और ये देख सकते हो दोस्तों वायर कट करने के बाद हम इसमें पच्चीस का लग लगाएंगे कॉपर का और सभी को हम पैरेलल करेंगे। तो सेम हाइट में वायर रहेगी दोनों की, प्लस और माइनस की। तो ये देख सकते हो हमारी जो वायर है, वायर को हमने कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको छीलेंगे और छीलने के बाद अब हम इसमें लगाएंगे 25 का लग, जो कि हमारा लगेगा रिंग टाइप, यानी कि पिन टाइप, रिंग टाइप लग होते हैं ना। और ये देखिए अभी हीट स्लिप को डाल लें, रेड में रेड और ब्लैक में ब्लैक। तो हमारी देख सकते हो 25 के हमने लग लगा दिए हैं और दोनों ब्लैक और रेड वायरें हमारी तैयार हो गई। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पैरेलल करेंगे। तो हमारी बैटरी ऑफ रहेगी तभी पैरेलल करेंगे। तो ये देखिए बस वायर है, इसमें हम नट बोल्ट लूज करके और खोल के अब हम इसको लगा रहे हैं यहाँ पे बैटरी के साथ। तो ये हमारा जो है अभी प्लस वायर को हम जोड़ रहे हैं। तो हमारे पांचों बैटरी के जो प्लस हैं ये इस बस वायर के साथ जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, पैरेलल कनेक्शन हो रहा है बैटरी का। तो देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से कनेक्शन कर रहे हैं। तो हमारी जो दो बैटरी है, दो बैटरी का हमने वायर को लगा दिया है। और लगाने के बाद यहाँ पे दोस्तों अच्छी तरीके से टाइट करना है। और यहाँ पे जहाँ पे चाबी लगने को है वहाँ पे चाबी लगा रहे हैं, जहाँ पे स्लाइडर यूज़ होगा तो वहाँ स्लाइडर यूज़ हो रहा है, जहाँ पे मशीन का यूज़ होना है तो वहाँ पे हम मशीन का यूज़ कर रहे हैं। तो हमारा जो है ये हमारी तीसरी बैटरी को भी हम जोड़ रहे हैं। तो इसी तरीके से हमारी जो है प्लस की सारी वायरों को हमने जोड़ दिया है। अब बारी आती है माइनस की वायरों को जोड़ने की। तो माइनस के देखिए इस बस वायर में जुड़ेगा। तो जितने भी हमारे पांच बैटरी के जो माइनस हैं वो पांचों के पांचों वायरों हम बस वायर में जोड़ देंगे, जो कॉपर की जो बस वायर है और काफ़ी हैवी बस वायर है। और ये देखिए दो तीन चार पाँच के पाँच हम इसी तरीके से जोड़ देंगे। तो हमारे पांचों प्लस एक जगह लग गए हैं और पांचों माइनस एक जगह लग गए हैं। तो आप पीछे से देख सकते हो कुछ इस तरीके से, इस एक तरफ है हमारे प्लस हैं और एक तरफ माइनस है। तो यहाँ पे पांचों की पांचों बैटरी पैरेलल हो गई है। पच्चीस किलो वाट की जो बैटरी है वो पैरेलल हमने कर दी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये प्लस आ गया, ये प्लस आ गया, ये प्लस आ गया, ये प्लस आ गया। तो जो हमारी बैटरी है वो 48 वोल्ट की है, हंड्रेड एच की है। तो यहाँ पे जो ए एच बन गया है दोस्तों, हंड्रेड ए एच है तो 500 एच बन गया है यहाँ पे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे ए एच जो है वो 500 हो गया है, वोल्टेज जो है हमारी 48 ही रहेगी। तो यहाँ पे जब हम पैरेलल कनेक्शन करते हैं तो हमारा ए एच बढ़ता है, यानी कि एम्पियर बढ़ता है, वोल्टेज सेम रहता है। और यहाँ पे देखिए हमारी एक केबल ट्रे गलत लग गई थी तो हम उसको उतार लेते हैं, कहीं और यूज़ करेंगे। और ये देखिए दोस्तों हमारी जो नीचे से जो हमने वायर नापी थी, तीन वायर।